जय हिंद सभी साथियों को quick IQ study में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम आपको बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवाएंगे जो कि आपका हिस्ट्री से होगा। देखिए, कल भी प्रैक्टिस सेट करवाया गया था और आज भी प्रैक्टिस सेट करवाया जा रहा है। कल का प्रैक्टिस सेट अगर जो साथी अभी तक नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट बना दिया गया है airforce X Y group करके, आप वहां से देख सकते हैं। नहीं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक दिया गया है, आप वहां से भी देख सकते हैं। चलिए, 77 तक क्वेश्चन कल करवा दिया गया था, 78 से आज इसका क्वेश्चन होगा। इससे पहले देखिए कुछ जानकारी हम आपको बता देते हैं कि अगर आप हमारे सोशल मीडिया के द्वारा जुड़ना चाहते हैं, जैसे कि फेसबुक हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, सबसे लास्ट में उसका लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं। उससे फ़ायदा देखिए आप ही को होगा, क्योंकि जब भी कोई नोटिफिकेशन आता है तो हम सबसे पहले फेसबुक और इंस्टाग्राम पर प्रोवाइड करते हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग वहाँ से जुड़ें। और अगर आप इसका PDF लेना चाहते हैं तो टेलीग्राम से जुड़ सकते हैं, टेलीग्राम का भी लिंक आपको वहीं मिल जाएगा। तो चलिए क्वेश्चन अब स्टार्ट करते हैं। देखिए, पहला क्वेश्चन यहाँ है कि हरिहर और बुक्का ने दक्षिण भारत में एक राज्य की स्थापना की जो बाद में विजयनगर साम्राज्य बना। उस समय दिल्ली का सुल्तान कौन था? देखिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर होगा Mohammad bin Tughlaq. Option number C आपका यहाँ राइट आंसर हो जाएगा। देखिए, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा क्योंकि बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसमें लिए गए हैं जो कि आपके लिए एग्जाम्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एग्जाम से धीरे धीरे बहुत ज़्यादा नज़दीक आने वाला है। देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पूछा गया है कि बाबर मूल रूप से कहाँ का निवासी था? यानी पूछा गया है कि बाबर जो मूल रूप से कहाँ का निवासी था, तो फरगना का था। ऑप्शन नंबर ए आपने अगर चुना है तो राइट है, फरगना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पानीपत की पहली लड़ाई कब लड़ी गई थी? तो पानीपत की जो प्रथम लड़ाई थी सो 1526 ईस्वी में लड़ी गई थी। ठीक है, 1526 ईस्वी में पहली लड़ाई और द्वितीय लड़ाई आपको 1556 ईस्वी में और तृतीय लड़ाई 1757 ईस्वी में हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलिए देख लेते हैं कि निम्न में से कौन सा अकबर से संबंधित है। देखिए, इसमें चार ऑप्शन दिया गया है, इसमें पूछा गया है कि निम्न में से कौन से अकबर से संबंधित है, तो इसका आप लोग सेलेक्ट कीजिए कौन सा होगा। तो ऑप्शन नंबर क्या होगा? ऑप्शन नंबर हो जाएगा आपका, देखिए ऑप्शन नंबर क्या होगा, ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी, ऑप्शन नंबर जाएगा सी। देखिए इसमें देखिए ऐसे बताया गया है कि देखिए 1 व 2, 1 व 3, तो 1 व 1 2 व 3, यानी कि बताया गया है कि अकबर से जो संबंधित है तो आपका देखिए दीन इलाही भी है, इबादत खाना भी है और फतेहपुर सीकरी भी है, इसलिए इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, 1 2 और 3 हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलिए देख लेते हैं कि फतेहपुर सीकरी का बुलंद दरवाजा बनवाया था, यानी फतेहपुर सीकरी का बुलंद दरवाजा किसने बनवाया था? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अकबर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए आपने चुना है तो राइट आंसर हो जाएगा अकबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 1582 ईस्वी में दीन ए इलाही की स्थापना की थी।
तो 1582 ईस्वी में दीन ए इलाही की स्थापना किसने की थी? तो अकबर ने की थी। देखिए एक क्वेश्चन बहुत बार हम करवा चुके हैं कि दीन इलाही अकबर की स्थापना करवाई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि हल्दी घाटी के युद्ध में महाराणा प्रताप के विरुद्ध अकबर की सेना का नेतृत्व किसने किया था? देखिए इसमें दो क्वेश्चन बन रहा है। पहला देखिए इसमें बताया गया है कि हल्दी घाटी के युद्ध तो 1776 ईस्वी में किया गया था। इसको आप ऐसे समझिए कि हल्दी घाटी का युद्ध जो हुआ था तो 1576 ईस्वी में हुआ था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए इसी में पहले बताया गया है तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर होगा राजा मानसिंह। ऑप्शन नंबर बी आपने अगर चुना है तो राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि फतेहपुर सीकरी का पंचमहल किसने बनवाया? फतेहपुर सीकरी का पंचमहल किसने बनवाया? तो अकबर ने बनवाया। ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलिए देख लेते हैं। देखिए किस शासक ने अपनी राजधानी दिल्ली से आगरा बनाई, वह आगरा शहर की स्थापना की थी? देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये सब क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं। तो कौन से राइट आंसर होगा? तो Sikandar Lodi. Option number C आपका यहाँ राइट आंसर हो जाएगा, सिकंदर लोधी। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि किस मुगल शासक ने अपनी राजधानी आगरा से दिल्ली बनाई? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका शाहजहां। ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ राइट आंसर हो जाएगा। देखिए यहाँ दो क्वेश्चन बताया गया है, अगर इसको अच्छी तरह से देखें तो इसको देखिए दो क्वेश्चन बनाया। तो किस शहर ने अपनी राजधानी दिल्ली से आगरा बनवाई, और इसमें पूछा गया है कि आगरा से दिल्ली बनवाई। तो इस कंफ्यूजन इसमें नहीं होना है, इसको अच्छी तरह से आप लोग देख लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि चेतक किस राजा के घोड़े का नाम था? चेतक एक घोड़ा का नाम था, तो किस राजा के घोड़े का नाम था चेतक? इसका राइट आंसर क्या होगा? Maharana Pratap. Option number D आपने चुना है तो राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलिए देख लेते हैं कि बाबर ने प्रथम बार किस युद्ध में तोपखाने का उपयोग किया था? तो क्या इसका आंसर होगा? इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, पानीपत की युद्ध में। पानीपत की युद्ध जो 1526 ईस्वी में हुई थी प्रथम युद्ध, उसी में इन्होंने तोपखाने का उपयोग किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया है कि ताजमहल का डिजाइनर कौन था? देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये सब पूछे जाते हैं कि बहुत ज़्यादा चांस बनती है। तो इसका आंसर क्या होगा? उस्ताद ईसा था। उस्ताद ईसा इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B. Next question पूछा गया है कि निम्न में से कौन सी इमारत शाहजहां ने नहीं बनवाई थी? तो शाहजहां ने कौन सी नहीं बनवाई? देखिए इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी, बुलंद दरवाजा। देखिए शाहजहां जो थी ताजमहल बनवाए थे, दिल्ली का लाल किला बनवाया था, दिल्ली के जामा मस्जिद भी शाहजहां ने बनवाया था। तो बुलंद दरवाजा जो था सो नहीं बनवाया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
देखिए 92 में है कि शाहजहां द्वारा निर्मित तख्ते ताउस व प्रसिद्ध कोहिनूर हीरा कौन सा मुस्लिम आक्रमणकारी लूट कर ले गया था? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आप लोग बताइए। ऑप्शन है अहमद शाही अब्दाली, नादिर शाह, चंगेज खां, तैमूर लंग। तो इसका क्या आंसर होगा? तो नादिर शाह हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बाबरनामा जो बाबर की आत्मकथा है किस भाषा में लिखी गई है? तो बाबरनामा जो बाबर की आत्मकथा है किस भाषा में लिखी गई है, इसका राइट आंसर क्या होगा? तो तुर्की हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी आपने अगर चुना है तो राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि सती प्रथा की भर्त्सना की करने वाले मुगल सम्राट कौन थे? देखिए इसका क्या आंसर होगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि अकबर हो जाएगा इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन बता देते हैं कि किस युद्ध में भारत में मुगल राज्य की नींव पड़ी थी? इसका राइट आंसर क्या होगा आप लोग बताइए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पानीपत के प्रथम युद्ध में। ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि मुगल वंश का अंतिम राजा कौन था? मुगल वंश का जो अंतिम राजा था सो कौन था? बहादुर शाह जफर था। ऑप्शन नंबर ए आप देखिए ये क्वेश्चन बहुत बार बताया भी है और बहुत बार क्वेश्चन में पूछा भी है। तो ये सब देखिए बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में है जो कि आपका पिछले एग्जाम्स में जो पूछे गए हैं यानी प्रीवियस ईयर जो क्वेश्चन भी कुछ इसमें मिलेंगे आपको, और कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिलेंगे जो आपको आने की बहुत ज़्यादा चांस रखती है। इसलिए इस चैनल के द्वारा बने रहें। चैनल को जो नए स्टूडेंट्स हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको अच्छी अच्छी क्वेश्चन आपके सामने आती रहे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि ग्रैंड ट्रंक मार्ग कोलकाता से पेशावर का निर्माण किसने करवाया था? देखिए ये भी क्वेश्चन जो है सो इम्पोर्टेंट सी है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? शेरशाह सूरी। शेरशाह सूरी ने ही ग्रैंड ट्रंक रोड का निर्माण करवाया था, मार्ग का निर्माण करवाया था, जो कि आपका कोलकाता से पेशावर की ओर जाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि शिवाजी ने 16 जून 1674 को ताज ग्रहण करके कौन सी उपाधि धारण की थी? कौन सी उपाधि धारण की थी? तो छत्रपति की। शिवाजी जो है सो छत्रपति की उपाधि धारण की थी। ऑप्शन नंबर का आपने बी चुना है तो राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलिए देख लेते हैं। देखिए 99 में है क्वेश्चन में कि शिवाजी ने 1674 में अपनी राजधानी बनवाई थी। चार ऑप्शन दिया गया है, इसमें बताइएगा। इसमें आपको थोड़ा सा समय देते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? राजगढ़। ऑप्शन नंबर बी अगर आपने चुना है तो राइट आंसर हो जाएगा राजगढ़। नेक्स्ट क्वेश्चन चलिए देख लेते हैं कि शिवाजी के मंत्रिमंडल में प्रधानमंत्री कहलाता था, तो कौन कहलाता था भाई? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? पेशवा। ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ राइट आंसर हो जाएगा। शिवाजी के जो मंत्रिमंडल में प्रधानमंत्री कहलाता था सो पेशवा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिखों के 10वें व अंतिम गुरु थे तो बहुत ही सरल क्वेश्चन है, बहुत ही नॉर्मल क्वेश्चन है, तो गुरु गोविंद सिंह इसका राइट आंसर हो जाएगा, option number C. Next question चलिए देख लेते हैं कि गुरु गोविंद सिंह का जन्म हुआ था, तो कहाँ हुआ था? तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये भी एक तरह से कहिए तो सिंपल ही क्वेश्चन है कि बिहार के पटना में।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि भारत में सबसे पहले अपने मुद्रा का नाम रुपया किसने रखा? देखिए एक क्वेश्चन बताइएगा, तो शेरशाह सूरी ने। ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ राइट आंसर हो जाएगा। भारत में सबसे पहले अपनी मुद्रा का नाम रुपया किसने रखा था? तो शेरशाह सूरी ने रखा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है और लास्ट क्वेश्चन है कि सिख धर्म का संस्थापक तथा प्रथम गुरु था। तो सिख धर्म का जो संस्थापक थे तो कौन थे? गुरु नानक देव थे। ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर हो जाएगा अगर आपने ऑप्शन नंबर ए चुना है। तो बताइएगा साथियों कि आप लोग कितना इसका राइट आंसर कर रहे हैं, कमेंट में जरूर बताइएगा। और अगर आपको कोई कन्फ्यूजन हो तो भी आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो कैसी लगी ये भी आप बताइएगा। अगर अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा ताकि उनको भी इससे फ़ायदा मिल सके। और ज़्यादा से ज़्यादा लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इससे देखिए आप ही को फ़ायदा है कि जब भी अच्छी अच्छी क्वेश्चन आएगा तो सबसे पहले आपको मिल जाएगा। तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन के साथ आप दबा दीजिएगा। तो जय हिंद साथियों, फिर हम मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।